ट्रस्ट मी अगले ऑस्कर में इस मूवी को सिनेमेटोग्राफी में अवार्ड तो मिलना ही मिलना है। लिटरली ट्रेलर में दिखाए एक एक सीन वॉलपेपर जैसा लग रहा है। लेकिन चलो और डिले नहीं करते हैं, डुबकी लगाते हैं इसके ब्रेकडाउन एंड एनालिसिस पे, जहां ट्रेलर के फर्स्ट शॉट से ही क्लियर हो जाता है कि मूवी एग्जैक्ट उसी मोमेंट से स्टार्ट होगी जहां फर्स्ट पार्ट का एंड हुआ था। एंड एज एक्सपेक्टेड Joker मतलब आर्थर को अरेस्ट कर लिया गया है, मोस्टली आर्खम असाइलम में वो होगा और वहां उसकी ट्रीटमेंट हो रही होगी। अब इस मूवी में कितना डेप्थ के साथ डायरेक्शन किया जा रहा है, सिनेमेटोग्राफी एंड कलर ग्रेडिंग की जा रही है, आप यहाँ नोटिस कर सकते हो। इस शॉट में इवन जो लेंस फ्लेयर का यूज किया गया है वो इसी मूवी के कलर पैलेट को ध्यान में रखते हुए किया गया। यही कलर पैलेट फर्स्ट मूवी का बहुत ही ज्यादा पॉपुलर हुआ था। कलर पैलेट का मतलब होता है कि एक मूवी के किसी पर्टिकुलर सीन में किस किस कलर का यूज किया गया है एंड किस तरह की कलर ग्रेडिंग की गई है। यही हमें फर्स्ट लुक मिलता है हार्ली क्विन के कैरेक्टर का। अब हाँ, कॉमिक बुक से यहाँ बहुत ज्यादा चेंजेस कर दिए गए हैं। कॉमिक्स में ले लो या फिर पिछले मूवीज में ले लो, हार्ली क्विन एक साइकेट्रिस्ट रहती है जो कि Joker का ट्रीटमेंट करने के लिए आती है, लेकिन वो क्या Joker को ठीक करेगी, Joker उसको ही पागल बना देता है। तो हाँ, यहाँ वो एंगल नहीं दिखने वाला। हार्ली क्विन यहाँ पेशेंट ही है लाइक Joker. इस वाले शॉट में आर्थर म्यूजिक के बारे में मेंशन करता है। अगर नहीं पता तो बता दूं कि ये मूवी एक म्यूजिकल होने वाली है। I guess trailer से सबको इसका आइडिया तो लग ही गया होगा। तो हाँ, जहां एक तरफ ला ला लैंड थी, हमें Joker के साथ हा हा लैंड मिलने वाली है। इसके बाद वाला जो ये शॉट है ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। कई लोग यहाँ एक डिटेल मिस कर देंगे। आप क्लियरली देख सकते हो कि फ्रंट वाले शॉट में यहाँ चारों पुलिस वाले जो आ रहे हैं उनके जो अम्ब्रेला का कलर है वो ब्लैक है, लेकिन उसी के नेक्स्ट टॉप वाले शॉट में हम इन कलर्स को देखते हैं, जो कि क्लियर हिंट है Joker यानी कि आर्थर के डिल्यूजन का कि वो कैसे इस वर्ल्ड को, इस दुनिया को देखता है। और हाँ, अगेन यहाँ वही कलर पैलेट्स हैं जो कि पहले मैंने मेंशन किया था। तो मोस्टली समझ जाना कि जहां भी हमें ये कलर्स दिखेंगे ऑन स्क्रीन या ऐसी कलर ग्रेडिंग होगी तो वो सीन Joker के पर्सपेक्टिव से दिखाई जा रही होगी। एंड लिटरली ये जो कलर्स का सिलेक्शन है वो सेम टाइम पे जितना ब्राइट एंड कलरफुल लगता है उतना ही डिप्रेसिंग भी लगता है। यही हम हार्ली क्विन को एक स्टेयर्स पे चढ़ता हुआ देखते हैं। एंड फर्स्ट मूवी अगर आपको याद होगी तो यहीं पे Joker का वो पॉपुलर डांस सीक्वेंस हुआ था। एंड एज एक्सपेक्टेड यहाँ ये दोनों भी डांस करने ही वाले हैं। यहाँ आप हार्ली क्विन को अगेन आर्थर से इंटरैक्ट करता हुआ देख सकते हो एंड वो दिखा रही है कि कैसे उसने मुरे फ्रैंकलिन को फर्स्ट मूवी में मारा था। आगे की कुछ शॉट्स में हम Joker एंड हार्ली की इमेजिनेशन को देखते हैं, जैसे कि ऐसे असाइलम में पेशेंट को कुछ मूवीज दिखाई जाती है एंड ये दोनों खुद को वहां इमेजिन कर रहे होते हैं। और शायद यही सारे पार्ट मूवी में म्यूजिकल का पोर्शन होंगे, जैसे कि खुद को मुरे फ्रैंकलिन के शो में इमेजिन करना। इवन जब एक जगह इससे पूछा जाता है कि what changed, then reply आता है कि I am not alone anymore. और आपको नहीं पता तो बता दूं कि मूवी का जो टाइटल है वो पूरी तरह से यही जस्टिफाई करता है। Folie à Deux का मतलब ही होता है कि डिल्यूजन और mental illness shared by two people in close association. और ये ट्रेलर क्लियरली वो चीज दिखा रही है कि भाई ये दोनों पूरी ही तरह पागल हैं। बेसिकली ट्रेलर को तीन पोर्शन में दिखाया गया है। पहला तो जहां Joker एंड हार्ली के पागलपन को दिखाया गया, कई शॉट्स में आप ये नोटिस करते हो। सेकंड म्यूजिकल पार्ट है जहां Joker और हार्ली का आप प्यार देखते हो, ये भी कई सारे शॉट्स में क्लियरली विजिबल है। And third part is cult of Joker, जहां आप Joker के क्रेजी फैन को कई शॉट्स में स्पॉट कर सकते हो और ये फैन फॉलोइंग फर्स्ट मूवी में ही क्लियरली स्टैब्लिश कर दी गई थी। और यहाँ भी आप देख सकते हो कि सब Joker को फ्री कराने के लिए बैनर लेकर खड़े हैं, उसे दौड़ा रहे हैं, उसको अप्रिशिएट कर रहे हैं। मतलब सब कुछ क्रेजीनेस से भरा हुआ है। ओवरऑल Trailer स्टोरी वाइज क्या होने वाली है वो कुछ खास रिवील नहीं करती। लिटरली ये कैरेक्टर अनप्रेडिक्टेबल है, तो क्या होने वाला है ये कोई प्रेडिक्ट तो कर ही नहीं सकता है। भाई इसके दिमाग में क्या चल रहा है, क्या रियलिटी है, क्या डिल्यूजन है, इन सब में फर्क करना लगभग इम्पॉसिबल है। एंड I am sure कि मूवी देखने के बाद क्या रियल था क्या इमेजिनेशन, हम लोग फिर से कंफ्यूज होने वाले हैं। तो let's see क्या ये मूवी फिर से वो मैजिक क्रिएट कर पाती है जो कि पिछली Joker की मूवी ने किया था। बाय the way if confuse हो तो क्लियर कर दूं कि ये मूवी किसी दूसरे मूवी से कनेक्टेड नहीं है अभी तक, बल्कि ये डीसी के एल्स वर्ल्ड में है जहां सोलो फ्रेंचाइज पे फोकस किया जा रहा है। पर हाँ, फैंस जरूर चाहते हैं कि रॉबर्ट पैटिंसन का बैटमैन यहाँ दिख जाए। बाय the way इस पूरे Trailer में मेरा फेवरेट शॉट ये वाला था जो कि Trailer के एंड में आपने देखा। मुझे ये काफी ज्यादा क्रिएटिव लगा। आप अपना फेवरेट शॉट कमेंट में जरूर बताना और क्या आप लोग इस मूवी के लिए एक्साइटेड हो या नहीं ये भी कमेंट करना। तो हाँ यार, ये था मेरा Joker का trailer breakdown and analysis. Hope so कि आपने एंजॉय किया होगा। इफ हाँ तो वीडियो लाइक करना, शेयर करना एंड ऐसी और ऑसम कंटेंट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके जाना। Joker की पूरी सिनेमैटिक हिस्ट्री जानने के लिए ऊपर वाली वीडियो देखें और Joker की कॉमिक बुक ओरिजिन जानने के लिए नीचे वाली। मैं जल्दी और नए वीडियो लेकर आऊंगा। Till then be desi, be nerd.